Hello students, welcome to my YouTube channel Neelam Porwal zero eight two one. और स्टूडेंट्स कैसे हैं आप? स्टूडेंट्स जैसे कि हमारे अभी तक वीडियो में जो चल रहे थे, Tulsidas का हम चैप्टर अभी कर रहे हैं। पिछले चैप्टर में मैंने आपको पद नंबर वन और टू क्लियर कर दिया था, एक्सप्लेन कर दिया था, प्लस भावार्थ। और आज के वीडियो में हमारा पद नंबर थ्री, इसको हम पहले हम इसको काव्य को पढ़ते हैं, पद को पढ़ेंगे, इसके बाद अपना इसका भावार्थ बताएँगे, ठीक है। तो ये जैसे कि हमने पिछले बार वाले वीडियो में जो पढ़ा था कि वहां पर भी जो स्वयंवर हो रहा था, स्वयंवर का ही पूरा वो आ, जो वार्तालाप चल रहा था, तो इसमें उसमें रामचंद्र जी बोल रहे थे, पर आज जो हमारा ये जो पद चलेंगे इसमें लक्ष्मण जी और परशुराम जी के बीच संवाद चलता है। तो इसमें पहले बोलते हैं लक्ष्मण जी बोलते हैं, बहिसी लखन बोले मृदुवानी। बहिसी मीन्स थोड़ी हंसी, मृदुवाणी से मतलब मीठे बोल में हंसते हुए लक्ष्मण जी बोलते हैं, अहो मुनि मुनसे महा भट मानी, कि मैं तो आपको बहुत बड़ा महान मुनि मानता था। पुनि पुनि मोहि दिखाव कुटारा, और आप मुझे बार बार क्या दिखा रहे हैं, अपना कुल्हाड़ा, ठीक है ना। चैत उड़ावन फूकी यहाँ कुमरिया को नाही, जय तर्जनी देखी मारी जाई। तो यहाँ पर जो लक्ष्मण जी हैं उनका इन पंक्तियों में कहने का मतलब ये है कि हे, मतलब हंसते हुए बोलते हैं कि हे मुनि महाराज, मैं तो आपको बहुत बड़ा तपस्वी, बहुत बड़ा मतलब महाज्ञानी, महा तपस्वी ज्ञानी मानता था, और आप मुझे बार बार क्या दिखा रहे हैं, क्या दिखा रहे हैं, अपना कुल्हाड़ा, चैत उड़ावन। और आप अपनी वीरता का जिस हिसाब से बखान कर रहे हैं, इससे तो ऐसा लगता है कि आप इतने महान हैं कि आप अपनी फूक से, फूक से क्या उड़ा देंगे, पहाड़ को। पर यहाँ कुमरिया कोई ना को नाही, पर आपने हमें क्या समझ रखा, क्या हम इतने नाजुक निर्बल कोमल हैं क्या? जे तर्जनी देखी मारी, जो आपकी इन लंबी लंबी बातों को या आपकी बार बार इस जो को, को, जो कुल्हाड़ा ले रखा है या बार बार उंगली को दिखाने से हम डर जाएंगे, हम ऐसे डरने वालों में से नहीं हैं। भृगुसुत, भृगुसुत जो एक ऋषि मुनि भृगु थे और परशुराम उन्हीं की ही संतान है। तो वो कहते हैं भृगुसुत समुझी जनेऊ बिलोकी, मैंने आपको भृगुसुत मतलब जो मुनि भृगु थे उनका पुत्र समझा, जिस और आप अपने कंधे पे आपके वे जनेऊ बिलोकी जो कछु कहू सहु सिरस रोकी, आपके कंधे पर मैंने जनेऊ और बाणों सॉरी धनुष और बाणों को धारण किए हुए देखकर आपने जो कुछ भी कहा उसको सुनकर मैं क्या रह गया, चुप रह गया, और आपकी सारी जो बातें थी उसको मैं सहन कर गया। क्यों सहन कर गया? आप जो भी बोल रहे थे क्यों सहन कर गया? क्योंकि आपको मैंने ब्राह्मण पुत्र भृगुसुत समझा, ठीक है ना। और आपके कांधे पर धनुष और जनेऊ को देखकर मैंने आपकी सारी बातों को सुन लिया और सहन कर गया आपके क्रोध को। सुर महिसुर हरिजन अरुगाई, हमरे कुल इन पर ना सुराही। बंदे पाप अब करते हारे, मार तो पाप परे तुम्हारे। पर हमारे कुल की एक मर्यादा है कि हम लोग ब्राह्मणों पे, गायों पे, देवताओं पे और भक्त जनों पर कभी भी अपनी वीरता का ना ही बखान करते हैं और ना ही प्रदर्शन करते हैं, ठीक है ना। तो हमारे ये चीज नहीं की जाती, हमारे ये कुल की परंपरा है। यदि मैं, ठीक है, आ, हमरे कुल इन्हें पर ना सुराई, ठीक, बंदे पापू अब कीर्ति हारे और मारतो ता परिया तुम्हारे। यदि मैं आपको से युद्ध करता हूँ और आपको मारता हूँ तो मुझे क्या लगेगा? क्योंकि आप ब्राह्मण है, पाप लगेगा। और यदि उस युद्ध में मैं हारता हूँ तो मेरे कुल को क्या होगा? अपयश प्राप्त होगा। कुटी कुलिस सम बचन तुम्हारा, व्यर्थ धरो धनु बान कुटारा। तो इस हिसाब से अगर आप मुझे मारेंगे तो मुझे गिरना आपके चरणों में ही, क्योंकि आप कौन है? ब्राह्मण, ठीक है ना। जो बिलोकी अनुचित कही समझऊ महामुनि धीर, सुनी सरोस भृंग मुनि बोले गिरा गंभीर। तो जो इन वचनों को जब वो लक्ष्मण जी जो हंस हंस कर बोल रहे थे, इन वचनों को सुनकर जो परशुराम जी थे कि क्षमा, अब हाँ लक्ष्मण थोड़ा यहाँ पर ये बोलते हैं कि मैंने आपसे अगर कुछ ऐसा कहा हो और आपको बुरा लगा हो तो उसके लिए मैं आपसे क्षमा मांगता हूँ। अब मतलब लक्ष्मण ने यहाँ सारी बात भी उनसे कह दी, ताने भी कस दिए, जो उन्हें सुनाना तो सुना भी दिया, और बाद में क्या मांग रहे हैं तो मैं उसके लिए आपसे अनुचित कहने के लिए क्षमा मांगता। तो लक्ष्मण द्वारा ये कहे गए जो अभिमान भरे जो व्यंग थी, वाणी थी जो उनकी, उसमें जब को जब परशुराम जी ने वो सुना, सुनी सरोज भृगुवंश मणि बोले गिरा गंभीर, सुनकर उनको बड़ा क्रोध आया और बोले, जो इसके आगे परशुराम जी बोलेंगे वो हमारे अगले पद में है, ठीक है। तो आप पहले इस काव्य को अच्छे से, इस पद को देख ले, ठीक है ना, इसको समझें और भावार्थ मैं इसको आपको अभी देती हूँ, पहले आप इसको देख लें।
हाँ स्टूडेंट, जैसे आपने की पद में पढ़ा कि लक्ष्मण और परशुराम जी का जो संवाद चल रहा है, इसमें जो परशुराम जी हैं लक्ष्मण पर कितने क्रोधित होते हैं, इसमें है देखिए, परशुराम जी की बड़ी बड़ी बातें सुनकर लक्ष्मण हंसकर बोल रहे थे। लक्ष्मण हंसकर बोलते हैं, वाह मुनिराज, आप तो बहुत ही मानी हुई योद्धा निकले। आप बार बार अपना कुल्हाड़ा दिखा रहे हो, मानो कि आप फूक से पहाड़ उड़ा देंगे, परंतु हम भी कोई कुम्हड़े कुम्हड़े या फिर छुई मुई के फूल, नाजुक निर्मल छुई मुई के फूल नहीं है जो तर्जनी देखकर कुमला जाएंगे। मैं आपकी डींगों से डरने वाला नहीं हूँ। तो यहाँ पर जो लक्ष्मण जी हैं वो अभी बोल रहे हैं परशुराम जी से कि आप जो अपनी बड़ी बड़ी डींगे हाँक रहे हैं, मतलब डींगे बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं ना कि मैंने पिछले उसमें जैसे कि उन्होंने बोला था वाक्य में, वो पद में बोला था कि मैं एक ऐसा क्षत्रिय, वो मैं एक ऐसा ब्राह्मण हूँ कि मैंने इस पृथ्वी को क्षत्रिय विहीन करके ब्राह्मणों को दान दे दिया था, मेरा फर्ज है, मतलब जो वो अपने बारे में इतना बखान करते हैं तो उसको सुनकर जो लक्ष्मण जी थे वो हंस पड़ते हैं। उसके उपरांत वो इन्हें जो रिप्लाई देते हैं, मतलब बदले में जो जवाब देते हैं वो यही है कि आप तो अपने बारे में इतनी बड़ी बड़ी डींगे हाँक रहे हैं, बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं कि जैसे इतने महान योद्धा हैं आप कि आपकी फूंक से पहाड़ उड़ जाए। और आप हमें क्या समझ रहे हैं, हम क्या कोई कोई इतने नाजुक निर्मल राजकुमार हैं जो आपकी इन बातों से डर कर डर जाएंगे, ठीक है ना। तो वो कह रहे हैं हम भी कोई डरने वालों में से नहीं है, ठीक है, है ना, मैं आपकी डींगों से डरने वाला नहीं हूं। लक्ष्मण कहते हैं कि सच कहूं मुनिराज, मैंने आपके हाथों में कुल्हाड़ा और कंधों पर धनुष बाण देखा तो अभिमान पूर्वक शब्द कह दिए, सोचा कि सामने सचमुच कोई वीर योद्धा है आ, है जो आपको ऋषि भृगु का वंशज जानकर और कंधे पर जनेऊ देखकर मैंने सब कुछ सहन कर लिया। यहाँ लक्ष्मण जी कहते हैं कि मैंने आपके जब कंधों पर धनुष बाण और जनेऊ देखा, आपके हाथ में ये फरसा देखा, तो सचमुच मुझे आपको आपको एक वीर समझा, योद्धा समझा, जो एक ब्राह्मण ब्राह्मण है, इसलिए आपसे अभिमान पूर्वक मैंने ये जो शब्द कहे, इसलिए मैंने आपसे कुछ अभिमान पूर्वक शब्द कहे थे और आपकी सारी जो बातें आपने हमसे कही थी वो मैंने सब कुछ क्या है सहन कर लिए और आपके क्रोध को पी लिया था। आपने जो कुछ कहा उस क्रोध को पी लिया, मतलब उस क्रोध को मैंने सहन कर लिया।
सहन क्या कर लिया? तो जो बार बार परशुराम जी धमकी दे रहे थे कि राज्य में मतलब सॉरी जो भी वहां पर उस समय स्वयंवर में जितने भी राजा उपस्थित होंगे वो मार दिए जाएंगे, इस प्रकार की जो चेतावनी दे रहे थे उन सबको उन्होंने सहन कर लिया। पर हमारे कुल की यह परंपरा है कि हम देवता, ब्राह्मण, भक्त और गाय पर वीरता नहीं दिखाते। आप ब्राह्मण हैं, यदि मुझसे आपका वध हो जाए तो मुझे पाप लगेगा और आपसे हार जाऊं तो अपयश मिलेगा। तो यहाँ पर इन लाइनों में जो लक्ष्मण जी कहते हैं परशुराम से कि एक आप तो ब्राह्मण हैं और हमारे कुल की यह परंपरा है कि हमारे यहाँ देवता, ब्राह्मण, गाय और भक्तों पर कभी भी अपनी महानता नहीं दिखाते, अपनी वीरता का ना ही बखान करते और ना ही वीरता का उस पर प्रयोग करते हैं। ये हमारे यहाँ की परंपरा है। यदि मैं आपसे युद्ध करता हूँ तो मुझे पाप लगेगा और मैं आपको आपसे अगर युद्ध में हार जाता हूँ तो मुझे क्या होगा, अपयश मिलेगा, मेरे कुल को अपयश लगेगा, तो महामुनि आ, मिलेगा। इसलिए यदि आप मुझे मार भी दें तो पांवों में पड़ना पड़ेगा। यदि आप मुझे मार देंगे तो भी मुझे आपके पाँव में ही पड़ना पड़ेगा। महामुनि परशुराम जी, आपको तो वचन करोड़ों वज्रों के समान है। यहाँ पर जो लक्ष्मण है वो उनसे कहते हैं कि कहने का तात्पर्य उनका ये है कि आपको किसी फरसे की, धनुष की जरूरत नहीं है। आपके जो वचन है वो ही सैकड़ों वज्र, कठोर वज्रों के समान है। ठीक है, वज्र यानी पत्थर बोलते हैं जो बहुत कठोर होते हैं। आपके जो वचन है वो ही कठोर वज्रों के समान, वज्रों के समान, सैकड़ों वज्रों के समान कठोर हैं। आपने यह धनुष व्यर्थ में धारण किया हुआ है, वही मतलब है ना, क्योंकि आपको धनुष की जरूरत ही नहीं है। आपके जो वचन है वही इतने कठोर हैं कि धनुष की जरूरत ही नहीं पड़ेगी और फरसे की आपको जरूरत नहीं है। इसलिए इन्हें देखकर यदि मैंने आपको कुछ अनुचित कह दिया तो धैर्यवान महामुनि मुझे क्षमा कर दिया। मतलब उन्हें वीर समझ के, उन्होंने एक योद्धा समझ के उनके उनको हाथ में वो फरसा और धनुष देखकर उन्होंने एक वीर समझा और बदले में उनसे कुछ कहा, तो उसके लिए यहाँ पर लक्ष्मण जो हैं क्षमा मांग मांगते हैं, मांगकर कहते हैं मुझे क्षमा कर देना। लक्ष्मण के ये व्यंग वचन सुनकर भृगुमुषि वणी मणि परशुराम क्रोध सहित गंभीर वाणी से बोले। जब इतनी बार वो क्षमा मांग लेते हैं लक्ष्मण जी, तो इनकी लक्ष्मण की इन इस व्यंग भरी व्यंग भरी वाणी को सुनकर परशुराम जी और गंभीर रूप से क्रोधित हो जाते हैं।
फिर इसके विपरीत अब जो परशुराम जी बोलेंगे वो इसके अगले वाले काव्य में बोलेंगे। तो हमारा जो थर्ड नंबर का पद था, अगले पद में फोर्थ में वो अब परशुराम जी संवाद करेंगे। इस संवाद में सिर्फ लक्ष्मण ने किससे बोला है? परशुराम जी से बोला है। तो अब हमारा जो अगला पद आएगा उसमें किसके संवाद है? परशुराम जी के। तो फिर यहाँ पर आप इसको एक बार देख लीजिए। चाय आ रही। हाँ स्टूडेंट्स देखिए, अब हमारा ये पद है फोर्थ। कौशिक सुनो मंद एहु बालकु, कुटिल काल बस निज कुल गालकु, भानुवंश राकेश करकु, निपट निरंकसु अबुध असंकु। कौशिक यहाँ पर बोला गया विश्वामित्र को। यहाँ पर परशुराम जी हैं, वो विश्वामित्र से कहते हैं सुनो मंद एहु बालक। बालक यहाँ पर किसको बोला गया है? लक्ष्मण जी को, ठीक है ना। कुटिल काल बस निज कुल कि हे कौशिक यानी हे विश्वामित्र जी, अगर आप इस बालक को बचाना चाहते हैं, ठीक है ना, जो ये बालक है इसे बचाना चाहते हैं, तो इसकी जो कुटिल बुद्धि है, काल को बस में करने वाला, निडर, ठीक है ना, इसका और भानुवंश मीन्स होता है सूर्यवंश, भानुवंश सूर्यवंश, राकेश चंद्रमा, करंकु मीन्स उसमें कालिक, यानी कि यहाँ पे वो कहते हैं विश्वामित्र से, हे कौशिक, हे विश्वामित्र सुनो, यह बालक बड़ा कुबुद्धि है, कुटिल है और काल के वश में है, ठीक है ना, ये कुल का घातक है, ये सूर्यवंश में उत्पन्न हुआ चंद्रमा के कालिक के समान है। सूर्यवंश में उत्पन्न हुआ, ठीक है, सूर्यवंश में उत्पन्न हुआ चंद्रमा के कालिक के समान है। किससे कह रहे हैं? विश्वामित्र जी से कह रहे हैं। किसके बारे में? लक्ष्मण जी के बारे में कि सुनो हे कौशिक, सुनो विश्वामित्र सुनो, यह जो बालक है बहुत ही कुबुद्धि है, कुटिल है, काल के बस में है, निडर है, ठीक है ना, और ये सूर्यवंश में जन्मा हुआ चंद्रमा की कालिक के समान है। निबट निरंकुश अबुध असंकु, काल कबू होई छन माही, कहो पुकारी खोरी मोहि नानी, तुम हट कहु जो चहु उबारा, कही प्रताप बलु रोष हमारा।
अब यहाँ पर कहते हैं वो कि निपट निरंकुश इस अबुद्ध जो बालक है जो बहुत ही निप आ, क्या है? निपट यानी निडर जो है निरंकुश है जिसमें डर नहीं है जरा सा भी और अबोध मीन्स अबोध मीन्स मतलब छोटा बोल रहे हैं उसको बालक है ये काल के वश में हो गया है ठीक है? अगर इसे मुझसे बचाना चाहते हो तो कहो पुकारी तो वो मतलब वो ज़ोर से बोलते हैं कहो पुकारी कोर मोय तो इसे मेरे प्रताप के बारे में मेरे बल और प्रताप के बारे में इसे बताओ। विश्वामित्र से कहते हैं यदि तुम इस बालक को बचा बोध बालक को बचाना चाहते हो तो इसे मेरे क्रोध और बल के बारे में बताओ। अब यहाँ तक तो बोलते हैं परशुराम जी। अब यहाँ से लखन कहेऊ मुनि सुजसु तुम्हारा। अब यहाँ पर लक्ष्मण जी बोलते हैं, बदले में वो रिप्लाई देते हैं। अब लक्ष्मण जी का बोलना शुरू हो जाता है। लखन कहूँ मुनि सुजसु तुम्हारा, तुम्ही अछत को बरने पार। अपने मुँह अपने मुँह तुम आपनी करनी, बार अनेक भांति बहु बरनी। यहाँ पर लक्ष्मण लक्ष्मण जी कह रहे हैं कि हे मुनिराज, परशुराम जी, कि तुम्हारे बारे में किसी और को बखान करने की, आपके बल और प्रताप के बारे में बताने की कोई आवश्यकता नहीं है, ज़रूरत नहीं है। वो अपने मुँह से, यानी आप अपने मुँह से ही अनेकों बार अपनी वीरता और क्रोध के बारे में बता चुके हैं, अनेक बार भांति बहु बरनी कई बार बता चुके हैं। ना ही संतोष ता पुनि कछु कहूँ। और अगर अभी भी आपको तसल्ली नहीं हुई हो, संतोष नहीं हुआ हो, धैर्य ना हुआ हो तो फिर से कह दीजिए। गारी देत न पाबो शोभा, आप जैसे महान मुनि को गाली देना शोभा नहीं देता। सूर समर करनी करी कहीं न जना वही आपऊ, विद्यमान रन पाई रिपु कार्य कतई प्रतापु। कि युद्ध में जो प्रतापी लोग होते हैं वो सामने वाले अपने शत्रु को अपनी वीरता का बखान नहीं करते कि मैं कितना बड़ा वीर हूँ, उसका बखान नहीं करते, वो युद्ध करते हैं, अपनी बड़ी बड़ी डींगे नहीं हाका करते। तो ये यहाँ पर परशुराम जी का और लक्ष्मण जी का जो वार्तालाप हुआ है ये बताया। फिर से जैसे कि अभी मैंने बताया ना कि परशुराम जी पहले विश्वामित्र जी को कहते हैं कि इस बालक को संभाल लो, मतलब शांत करा लो, जो निडर है और कुटिल है, कुल कुबुद्धि है, ठीक है ना, और जो अपने सूर्य वंश में पैदा हुआ है पर चंद्रमा की काले के समान है।
कि उसे शांत करा लो, इसे मेरे बल और प्रताप के बारे में इसको बताओ। तो इस पर वो लक्ष्मण जी उन्हें रिप्लाई देते हैं कि आप अपनी पहले से ही इतनी तारीफ़ कर चुके हैं, अपने बल और पराक्रम का इतना बखान कर दिया है कि किसी को कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। और अगर वो भी कम पड़ गई हो तो और कर दीजिए, ठीक है ना। बस इसमें यही सब बताया हुआ है। अब इसका मैं भावार्थ यहाँ पर राइट करती हूँ, आप जब तक इसको देखिए। हाँ स्टूडेंट्स, इसका भावार्थ है, हे विश्वामित्र, जैसे कि मैंने बताया था कि परशुराम जी विश्वामित्र से कहते हैं, हे विश्वामित्र सुनो, यह बालक कुबुद्धि और कुटिल निडर, ठीक है ना, है। यह काल के वश में होकर अपने कुल का घातक बन रहा है। यह सूर्यवंश रूपी चंद्रमा का कलंक है। यह पूरी तरह से उद्दंड, मूर्ख और निडर है। ये सब किसको कह रहे हैं वो? परशुराम जी लक्ष्मण को कह रहे हैं, ठीक है ना। अभी क्षण भर में मैं क्षण भर में काल का ग्रास कर, इसे मेरे मतलब क्रोध से ये अभी क्षण भर में काल का ग्रास हो जाएगा। अर्थात कहने का मतलब है उनका कि क्षण भर में इसे मार डालूँगा। मैं पुकार कर कह देता हूँ, फिर मुझे दोष ना देना। यदि तुम इसे बचाना चाहते हो तो हमारा बल, प्रताप और क्रोध बतलाकर इसे रोक लो। यहाँ पर परशुराम जी किसे सचेत कर रहे हैं? विश्वामित्र जी को सचेत कर रहे हैं कि यदि तुम इस बालक को, जो कुबुद्धि, निडर, कुटिल जिसको बोल रहे हैं, लक्ष्मण को अगर बचाना चाहते हो तो इसे मेरे बल प्रताप के बारे में बता कर रोक लो, वरना अगर मैं इसे मार डालूँगा तो मुझे दोष मत देना। और यह जो बालक है अपने सूर्य वंश में चंद्रमा का कलंक है, सूर्य वंश में चंद्रमा का कलंक है, ठीक है ना। इतना जैसे परशुराम जी बोलते हैं उसके बाद ही तुरंत लक्ष्मण बोल पड़ते हैं। लक्ष्मण कहते हैं कि हे मुनि, सुयश आपके रहते हुए दूसरा कौन वर्णन करेगा। हे मुनि, लक्ष्मण बोलते हैं हे मुनि राज परशुराम जी कि आपके सुयश यानी आपके सम्मान में, आपकी कीर्ति में, आपके यश में आपके रहते हुए और कौन वर्णन कर सकता है।
आप अपने मुंह से अपनी करनी अनेक बार कह चुके हैं। आप पहले से ही अनेकों बार अपने बल प्रताप, मतलब जो भी आपने किया उसके बारे में अनेक बार यहाँ कह चुके हैं। इतने पर भी संतोष ना हुआ हो तो वह फिर और कह दीजिए। मतलब वो कह रहे हैं अगर अभी आपको और संतोष ना मिला हो तो और कुछ कहना चाहते हो तो वो भी कह दीजिए। क्रोध को रोककर असहनीय दुख सहन ना कीजिए। मतलब क्रोध को रोककर, आपको जो क्रोध आ रहा है उसको रोककर, कहाँ थे? हाँ, क्रोध को रोककर असहनीय दुख, उस क्रोध को रोककर जो आपको दुख हो रहा है, असहनीय मतलब असहनीय बोलते जो पीड़ा सही ना जाए, जो दर्द सहा ना जाए, तो रोकने पर जो दुख हो रहा है, दर्द हो रहा है, उसे सहन ना कीजिए। आप वीरता का व्रत धारण करने वाले धैर्यवान और शोभा रहित हैं। आपको गाली देना शोभा नहीं देता कि आप धैर्यवान हैं और वीरता का व्रत धारण करने वाले हैं। आपको गाली देना, शोभा रहित गाली देना आपको शोभा नहीं देता, ठीक है ना। अपनी वीरता का बार बार ऐसे बखान करना शोभा नहीं देता जैसे आप कर रहे हैं। फिर वो कहते हैं शूरवीर तो युद्ध में शूरवीरता का कार्य करते हैं। जो वीर व्यक्ति होते हैं, वीर पुरुष होते हैं, वो युद्ध में अपनी वीरता का क्या करते हैं, कार्य, वीरता का प्रयोग करते हैं, ना कि कार्य करते हैं। वे अपने बारे में कहकर अपने को जनाता नहीं। मतलब यहाँ पर जैसे ये लाइन जैसे कि इन्होंने अभी बोली थी लक्ष्मण ने कि जो धैर्यवान होते हैं और वीरता का व्रत धारण करते हैं, शोभा रहित, वो गाली नहीं देते। मतलब यहाँ से मतलब ये जो वीर पुरुष होते हैं वो क्षत्रिय वीर पुरुष कभी भी अपनी वीरता का बार बार बखान नहीं करते हैं। सीधी सी बात यहाँ पर ये है, ठीक है ना। वो क्या हो जाता है, एक प्रकार से अपनी वीरता का बखान करना गाली देना हो गया। तो जो शूरवीर व्यक्ति होते हैं वो सीधे युद्ध में अपने कार्य को करते हैं। कार्य क्या होता है, युद्ध करना, अपने पराक्रम का वहां पर प्रदर्शन करते हैं, ठीक है ना, ना कि अपने बारे में बार बार कहकर अपनी वीरता को जनाते हैं कि मैं इतना बड़ा वो बलशाली हूँ, क्षत्रिय हूँ, ठीक है ना। तो अपने बारे में बार बार अपनी वीरता को जताते नहीं है, प्रदर मतलब उसका प्रदर्शन करते हैं। शत्रु को युद्ध में उपस्थित पाकर कायर ही व्यर्थ में अपने प्रताप की डींगे हाँका करते हैं। जब शत्रु यदि आपके सामने है और उसके सामने जो कायर व्यक्ति होगा वही लंबी लंबी बातें, मतलब अपने बारे में अपने बारे में लंबी लंबी बातें बताएगा कि मैं ये कर सकता हूँ, मैं इतना बड़ा क्षत्रिय हूँ, मैं इतना वीर पुरुष हूँ। तो जो कायर व्यक्ति होते हैं वही लंबी लंबी डींगे हाँकते हैं, और जो वीर पुरुष होते हैं, क्षत्रिय पुरुष होते हैं, वो अपने पराक्रम का प्रदर्शन करते हैं। तो ये यहाँ पे परशुराम और लक्ष्मण जी का जो संवाद था वो हो गया। अब हम अपने नेक्स्ट वीडियो में पद नंबर फिफ्थ और सिक्स, फाइव एंड सिक्स का आपको काव्य, उसके पद और उसकी भावार्थ बताएंगे। तो पहले आप इसको देख लीजिए एक बार। हम्म, और बच्चों स्टूडेंट्स, जैसा कि मैं बता रही हूँ, अपने नेक्स्ट वीडियो में आप, मैं इसके फिफ्थ और सिक्स डालूंगी। और अगर इसको आपको समझने में थोड़ी सी भी कहीं कोई प्रॉब्लम हो रही है तो कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर मैसेज करिए, कमेंट्स करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। Okay, bye bye students, all the best.